नमस्कार, डेली Editorial Analysis से संबंधित आज की इस वीडियो में आपका स्वागत है। आइए देखते हैं कि आज के इस वीडियो में हम किस एडिटोरियल पर डिस्कस करने वाले हैं। जिस एडिटोरियल पर डिस्कस करने वाले हैं उस एडिटोरियल का शीर्षक है ए बेटर मॉडल, और इस एडिटोरियल को लिया गया है द हिंदू से, और यह एडिटोरियल हमारे जीएस पेपर टू में पॉलिटी के सेगमेंट के लिए काफी महत्वपूर्ण है। तो चलिए हम इस एडिटोरियल की शुरुआत करते हैं। अब जैसा कि हमें पता है कि नवंबर माह में कई राज्यों में विधानसभा चुनाव संपन्न हुए और ये राज्य हैं राजस्थान, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, मिजोरम और तेलंगाना। तो इन राज्यों में विधानसभा के चुनाव संपन्न हुए जिसके परिणाम तीन दिसंबर को आएंगे। अब इसी के आलोक में एडिटोरियल यह कहता है कि चुनाव प्रचार के दौरान पार्टियों और सरकारों से आदर्श आचार संहिता का पालन किया जाना चाहिए और चुनाव आयोग को इस बात की अपेक्षा रहती है कि पार्टी और सरकार चुनाव के दौरान आदर्श आचार संहिता का पालन करें। हालांकि इसे लागू करना उतना आसान नहीं होता है। अगर हम बात करते हैं भारतीय चुनाव आयोग की, तो भारत में प्रतिनिधिक संस्थानों के लिए स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव कराने के लिए भारतीय चुनाव आयोग रिस्पॉन्सिबल होता है, जिम्मेदार होता है। इसकी स्थापना की गई है 25 जनवरी 1950 को और इसके लिए जो प्रावधान है वह संवैधानिक प्रावधान है और इसकी चर्चा की गई है संविधान का अनुच्छेद 324 में। थोड़ा अगर हम और विस्तार से देखें भारतीय चुनाव आयोग को, तो यह एक संवैधानिक निकाय है। यह संघ और राज्यों में चुनाव कराता है, मतलब यह लोकसभा, राज्यसभा, राज्य विधानसभाओं, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के चुनाव को संपन्न कराता है। वर्तमान में मुख्य चुनाव आयुक्त हैं राजीव कुमार और अन्य निर्वाचन आयुक्तों में अनूप चंद्र पांडे और अरुण गोयल शामिल हैं। राष्ट्रपति मुख्य निर्वाचन आयुक्त और अन्य निर्वाचन आयुक्तों की नियुक्ति करते हैं। ये तो बात हुई चुनाव आयोग की। वहीं अगर हम आदर्श आचार संहिता की बात करें तो यह आदर्श आचार संहिता काफी हद तक पार्टियों और सरकारों के सहयोग और भारतीय चुनाव आयोग की सतर्कता पर निर्भर करता है। और आदर्श आचार संहिता का उद्देश्य होता है चुनाव प्रक्रिया की शुद्धता को बनाए रखना। इसलिए अब यहां पर यह भी जानना जरूरी है कि आदर्श आचार संहिता आखिर ये होता क्या है। तो यह संहिता राजनीतिक दलों और प्रत्याशियों के लिए बनाई गई एक नियमावली होती है और चुनाव आयोग चुनाव से पहले इसे लागू करने की घोषणा करता है और चुनाव के बाद इसके समाप्त होने की घोषणा करता है। आदर्श आचार संहिता का मकसद या उद्देश्य होता है उन सभी प्रैक्टिसेस या उन सभी प्रथाओं को रोकना जिन्हें भ्रष्ट माना जाता है, जैसे कि राजनेताओं के द्वारा नफरत भरे भाषण को नहीं देना, दूसरा एक समुदाय को दूसरों के खिलाफ नहीं खड़ा करना, तीसरा राजनेताओं को धर्म का हवाला नहीं देना चाहिए, फिर नेक्स्ट राजनेताओं के द्वारा नई परियोजनाओं के बारे में वादे नहीं करने चाहिए जो मतदाताओं को प्रभावित कर सकते हैं। और आदर्श आचार संहिता में उन सभी बातों को शामिल किया जाता है जिसकी जानकारी सभी सरकारी विभागों के अधिकारियों, कर्मचारियों, नगरीय निकाय के पदाधिकारियों को होनी चाहिए। और आदर्श आचार संहिता का पालन नहीं करने पर शासकीय अधिकारियों और कर्मचारियों को अप्रिय स्थिति से गुजरना पड़ सकता है।
अब यहां पर इतनी बातें इसलिए की जा रही है क्योंकि जो चुनाव संपन्न हुए हैं उस चुनाव के दौरान भारतीय चुनाव आयोग ने सभी दलों के कमोबेश सभी दलों के नेताओं को आदर्श आचार संहिता के उल्लंघन करने के आरोप में उन्हें नोटिस भेजा है। इतना ही नहीं, भारतीय चुनाव आयोग ने 30 नवंबर को मतदान से पहले तेलंगाना सरकार के रायथु बंधु योजना के तहत किसानों को नगद ऋण देने की उनकी अनुमति को भी वापस लेने के लिए कहा, क्योंकि चुनाव के दौरान रायथु बंधु योजना से संबंधित जो नगद हस्तांतरण किसानों को किया जा रहा था वह भी आदर्श आचार संहिता का एक उल्लंघन था, क्योंकि इसके द्वारा मतदाताओं को प्रभावित करने की कोशिश की जा रही थी तेलंगाना सरकार के द्वारा। लेकिन दिलचस्प बात यह भी है कि जिन राज्य में चुनाव नहीं होने वाले हैं उन राज्यों को भी वैसे कार्य करने से उन्हें रोका गया, जिससे यह संभावना हुई कि इससे जिन राज्यों में चुनाव हो रहे हैं उन राज्यों के मतदाताओं को प्रभावित किया जा सकता है। जैसे कि कर्नाटक में कांग्रेस सरकार को ऐसे विज्ञापन जारी करने के लिए नोटिस दिया गया जो तेलंगाना में मतदाताओं को प्रभावित कर सकते हैं। उसके बाद अब हम दो एग्जाम्पल लेते हैं, दो उदाहरण लेते हैं। पहला उदाहरण है वह यह है कि भाजपा की शिकायतों के आधार पर गांधी परिवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ कथित रूप से अपमानजनक शब्दों का इस्तेमाल करने के लिए नोटिस दिया गया था, जिसमें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को पनौती जैसे उपनाम दिए गए थे। और उसके बाद अगर हम देखें तो प्रधानमंत्री मोदी और गृह मंत्री अमित शाह ने भी कांग्रेस के खिलाफ शिकायतें दर्ज की थी। अब क्या है कि हर तरफ से शिकायतें चुनाव आयोग को मिली है। चुनाव आयोग ने उसे आदर्श आचार संहिता के उल्लंघन को मानकर जिनके खिलाफ आरोप लगे हैं उन्हें नोटिस दिया। तो इसका मतलब है भारतीय चुनाव आयोग का जो यह कार्य है यह समरूपता का आभास देती है, लेकिन जिन मुद्दों पर इसने ध्यान नहीं दिया है उस पर भी ध्यान देने की उसकी आवश्यकता है। वो क्या है उसको ध्यान से सुनिए। वो यह है कि भारतीय चुनाव आयोग ने कांग्रेस की उस शिकायत का जवाब नहीं दिया जिसमें कांग्रेस ने यह बात कही थी कि प्रवर्तन निदेशालय या एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट ने चुनाव के बीच में ही छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के खिलाफ सार्वजनिक रूप से यह आरोप लगाकर कि उन्हें एक भगोड़े से रिश्वत मिली है, छत्तीसगढ़ में माहौल खराब करने की कोशिश की है और यह भी आदर्श आचार संहिता का उल्लंघन है। यह बात कांग्रेस ने कही चुनाव आयोग को, लेकिन चुनाव आयोग के द्वारा उस पर कोई विशेष प्रतिक्रिया नहीं दिखाई गई। और ठीक यही हाल देखा गया राजस्थान में, जहां पर कि केंद्रीय एजेंसियों के द्वारा राजस्थान में जिस पार्टी की सरकार है उसके मंत्रियों या उसके विधायकों के विरुद्ध कार्रवाई देखी गई और यह भी एक आदर्श आचार संहिता का उल्लंघन है। तो अब यहां पर बात यह हो रही है कि ठीक है, भारतीय चुनाव आयोग ने बहुत ही अच्छा काम किया और समरूपता का ध्यान रखा, लेकिन चुनाव के दौरान राजनीतिक उद्देश्यों के लिए केंद्रीय या राज्य एजेंसियों द्वारा जांच को हथियार बनाना यह एक अनुचित हस्तक्षेप हो सकता है। और यह स्थिति और भी चिंताजनक लगने लगती है जब भारतीय चुनाव आयोग के सदस्यों की नियुक्ति में कार्यपालिका की सर्वोच्चता को बनाए रखने के लिए मौजूदा सरकार के द्वारा एक विधेयक को संसद में लाया जाता है। हम किसकी बात कर रहे हैं? हम यहाँ पर बात कर रहे हैं मुख्य चुनाव आयुक्त और अन्य चुनाव आयुक्त नियुक्ति सेवा की शर्तें और कार्यालय की अवधि विधेयक 2023। और इस विधेयक के संदर्भ में पूरी संभावना यह है कि जो शीतकालीन सत्र आने वाला है उसमें इस विधेयक को लाया जाएगा। अब इसमें चिंताजनक बात क्या है उस पर गौर कीजिए। तो यह विधेयक चुनाव आयोग, चुनाव आयुक्तों की सेवा की शर्तें और व्यवसाय का संचालन अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे को निरस्त करता है। और जैसा कि हमें पता है कि संविधान के अनुच्छेद 324 के अनुसार चुनाव आयोग में मुख्य चुनाव आयुक्त और उतने ही अन्य चुनाव आयुक्त होते हैं जितना राष्ट्रपति तय करते हैं, और मुख्य चुनाव आयुक्त और अन्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। इसके अंतर्गत एक चयन समिति की बात की गई है। यह जो चयन समिति है उसमें चुनाव आयोग की नियुक्ति के लिए चयन पैनल में मुख्य चुनाव आयुक्त और अन्य चुनाव आयुक्त शामिल होंगे। उसके अलावा इसमें अध्यक्ष होंगे भारत के प्रधानमंत्री और सदस्य के रूप में होंगे विपक्ष के नेता और प्रधानमंत्री द्वारा एक अन्य सदस्य के रूप में नामित एक केंद्रीय कैबिनेट मंत्री होगा। तो कमोबेश अगर हम इसमें प्रतिनिधित्व की बात करें तो प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से जो भी सरकार होगी या जिस दल की भी सरकार होगी उसका पूरा जोर चलेगा मुख्य चुनाव आयुक्त सहित अन्य चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति में। और एक महत्वपूर्ण बात यहां पर यह है कि इस विधेयक में मुख्य चुनाव आयुक्त और चुनाव आयुक्तों का चयन करने के लिए पहले गठित तीन सदस्यीय पैनल से भारत के मुख्य न्यायाधीश को हटा दिया गया और यही वो बात है जो चिंताजनक है। तो मतलब यहां पर यह है कि अगर भारतीय चुनाव आयोग निष्पक्षता से काम करे तो इसके लिए जरूरी है कि मुख्य चुनाव आयुक्त सहित अन्य चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति में पारदर्शिता को रखा जाए और पारदर्शिता को बनाए रखा जाए, ताकि चुनाव उस दल के हिसाब से ना हो जिसकी केंद्र में सरकार हो, बल्कि चुनाव वास्तविक रूप में लोकतंत्र के उद्देश्यों को प्राप्त करने की दिशा में हो। और जो प्रस्तावित योजना है, जो प्रस्तावित विधेयक है, यह केंद्र में सत्तारूढ़ दल पूरी तरह से भारतीय चुनाव आयोग की संरचना को नियंत्रित करेगा और यह भारत में स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव के लिए एक अच्छी खबर नहीं है। तो इस प्रकार एडिटोरियल से संबंधित आज के इस वीडियो में हमने भारतीय चुनाव आयोग की कार्यप्रणाली पर एक नजर डाली है, आदर्श आचार संहिता क्या होती है हमने उसे देखा। इस प्रकार इस वीडियो को हम समाप्त करते हैं, फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.